हां जी डिफरेंट कोश्चन है केरे ने सेश्यालजी एलेक्टेव इंग्लिश सब्जेक्ट स्टेडी कीता है ते पोस्ट ग्रेजुएशन सेश्यालजी विच कीती है मेरा कॉंबिनेशन सेश्टी इंग्लिश बन दा है जे दूसरी तुसी सोशल सेज नहीं बड़ी ते उसद रांक अच्छा है तो एन्हों जनरल वाली सीट मिलेगी के सेश्याल डियानी जनरल में जने सकते हैं जनल वालै रिजर्व इजन नहीं जा सकते इस गल्नु समझ लो सुझत रांक अच्छा है तो गल्ने जनरल कंसिडर करके उसे मिल जाएगी सीटarte सेट मिल सकती है यह पर रταιकना उस ते cần करेगा भी सर फिल हइद एक टॉडज zum hell इस तोना उदास नहीं होना अच्छा बीबे बीबे पढ़के नहीं आशके अच्के इद्दनी उदास हो ना तुसे उननों कर दो उजरूर चेंज कर देंगे जरूर था नहीं मैं शायद कह रहे हैं कि उचेंज करंगे प्राविबिल्टी यही है तुसी एक वरी मेल जरूर कर दो कि मैं एक कॉलाई फिल हो गया गलती ना मैं आ करना से है ना सर मैं बियड प्लिटिकल साइंस पंजाबी लिटरेच्चर पड़िया है तो मेरा बियड लई की कंबिनेशन है बाद विच साल विच दोनों सब्जेक्ट प्योपी पड़े ने प्योपी आते हैं सर की मैंनो अडिशनल कर देना पोगा गौर्मन जॉब लई प्लीज चल प्लि अडिशनल पेपर देना पहना है कोशिश करें हो हिस्ट्री ही देए यो बी एदा तिन साल लागा दोस मिस्टर चोईगा बी एड देना आली कर सकते हो बाद विच भी कर सकते हो ठीक है तो अडिज उनिवस्टी केंदी है कि बीएड दा दा बी एडा क्लैश कर गया तो अडिजिबल हो ठीक हो सकती है सेम टाइम अडिशन दी बात कर रहे हो ना तुसी अडिशनल बीएदा इंग्लिश जी यह गल कर रहे हो ते हां हो सकती है बिल्कुल हो सकती है क्योंकि दो स्मिस्टर है स्मिस्टर वान है सैम वान है सैम टू है हाँ क्लैश कर दा है तो गलवक अग्टिव दस रहा हां फिर तुसी ना पंगालो पर जितों लगदा है कि मैं एक कर सकता हां और बीएड विच तो अड़े कई पेपर होने युनिवस्टी ते मैं स्लेबस पादेना हां तुसी स्लेबस देखो ओस सैंदा जो तुसी इंग्लिश करनी है देखो इंपेरिकल तर गुर्णानक चो थोड़ी डिफिकल्ट थोड़ा उखा लगेगा पंजाब च वी थोड़ा उखा हो सकता है क्योंकि स्लेबस पंजाब दा वी एड़ ज्यादा है दूजे नम्पर ते गुर्णानक दा तीजे ते सब तो इजी जड़ा है पंजाबी उनिवस्टी पटे आला फिर तुसी त्यारी करा दियो जी है मैं जो भी है त्यारी करा मांगा कमर्स रिलेटेड है तो अनू कमर्स वाले आनू ना ऐसे स्टी लेनी पेड़ी है एक मैं वीडियो पार यहां के रिलेशन्शिप बिटूइन दो यूर सब्जेक्ट च्वाइस एंड टीएटी ओ उदे एदे विच नेच्री हिस्टी ते मैं ती यही त्यारी करवाँ आगा एदी मास्टर के डरदी वी त्यारी करवाँ आगा थोड़ा मैं टाइम लेना होना है क्योंकि थोड़ा डीप चल जाना है तो तुसी कोई नहीं होवर सोर्स वी जेडा मर्जी देख सकते हूं एसर मैं प्रेजुएशन विच मैथ एकनॉमिक्स फिजिकल एजुकेशन कीती है कॉल है यार यूजर नेम कौन हो आप पंच्वी बार पूच लिया है टी साब टी फॉर तीरत ओके यह मैं रजी जवाब दे देता है अच्छा दाड़ा क्योंकि मैं तीजी बार चौति पंजी बार वीडियो तुसी 9872978981 ते फोन कर लिए हो ठीक है जहां वाइस मेसेज कर दी हो सर लॉग इन कर दे टाइम फोटो सिगनेचर अपलोड करन दी ने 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 यह थे हुन कुछ नहीं हो ना वह पहला सब कुछ हो चुका है वह पहला तुसी देख लिया है हुन नहीं हो कुछ भी माकुच भी घंच बीयू पि कख यहां योंदा सर् पीज पर मेरा सिंग रिजर्ट नहीं आया के लिट्ट करनल लें मैं दसदो की करना कर ना जा है क्या फिद्यार अंधि निया है तुसी नहीं फिल करंगे तो daw फिर इक डेट दित जाएंगी सेकंड कॉन्सेंञ विच ओदो तुसे फिल करोगी में आरडी वीडियो दस्या है चिंता ना करो admission हो जानी है सर बीये बीएड की Marit List कदो हो नहीं है बीये बीएड की Marit List कदो हो नहीं है ते study कदो start होगी जी प्लीस सर बीये बीएड की Marit List अच्छा वो बताया है यह हो गई आपकी 21st को है एक वीडियो निकला है पूरा इस पर के वीडियो कब आएगा, rank कब आएगा वो merit list 21 को है तो यह reply दिया यह help करते हैं लोग मेरी उन्हें गस्त regular classes merit list उन्हें regular classes 11 सब्तमबर तो जो के शुरू होनी आया English which की होना है grammar नहीं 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 इना नहीं दितता है literature ए तुसी ए ए चायद गलत हो गया थोड़ा एदा नहीं है जे तुसी English पुछ रहे हो B adage है ताँ B ad विच तुसी English grammar नहीं पढ़नी तुसी methods of teaching of English how to teach English okay ओ पढ़ना है literature नहीं पढ़ना जे बीए दी गल कर रहे हो फिर यह सही आंसर है literature आएगा so वापस चल दे हां अगले वीडियो थे केड़ा वीडियो शीगा इवला शीगा आब इपी चल दे हां अलो जी ओके और नौ कमेंट है बीएड नौट रिजिबल फॉर पी आटी और गुड कोश्चनर शाबाश यह सिक स्प्रीम कोट जा कोट था फैसला मेरे कोल नहीं है इसलिए इस लिए इस दुप एंडिंग रख लें आँ एटी वाले ने केस किता सी एटी वाले ने केस शायद हो जित्या हुए है उसदा डॉक्मेंटेशन पेको नहीं है डॉक्मेंट आनदा है तो आनूं प्रोवाइड करता हुए जिस विच उना ने क्या है कि द्याइड वाले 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 पेपरवान में टी इटी इछ टा पेपरवान तुसी परस आग देओ जस हुए टी विच लेकिन जब विच पिपर वन क्लियर करके तुसी पी आर्टी मतलब जेड़े पंजवी तक पंजवी तक पड़ा उनवाले टीचर ने प्राइमरी टीचर एलिमेंटरी टीचर ओले लिजिबल नहीं ने सो डॉकुमेंट आके मैं वेरिफाई कर दांगा है यहां सर मैंने बी एसी बायो टेकनोलजी की है गुर्णानगरी उनिस्ट्री मेरा मेज़र और माइनर सब्जेक्ट कॉमिनेशन बता दो आपका साइस मिल जाएगा क्योंकि अपने मैं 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 भी एसी की है बायो टेकनोलजी तो इसमें सब्जेक्ट अब मुझे नहीं पता याजवर पता होने चाहिए तो most probably आपको साइस मिल जाएगी science, biotechnology क्योंकि सीधा आपका prospectus में नहीं लिखा कि BSC biotechnology को क्या मिलेगा यही लिखा है BSC medical, non-medical और MSC जिसने की है तो आपका BSC लगा हुआ है इससे आपको science मिल जाएगी और science के बाद one subject sorry one year आपने जो subject और कोई पढ़ा है for example अगर physical science है वो पढ़ी है अना life science हो सकती है यह आपका life science की तरफ जा रहा है वैसे तो और science अगर पढ़ी होगी तो वो otherwise science और आपका English जा science और पंजाबी यह बन जाएगा इनका आपको फिर additional paper देना पड़ेगा BA का 3 साल का फिर TGT के लिए eligible हो जाओगे government job के लिए और यह दोस मिस्टर में हो सकता है खतम हो जाता है साथ साथ भी beard के दे सकते हो बात भी दे सकते हो तो आपका major subject जो biotechnology का science और अगर दूसरी कोई science कौन सी बीच में पढ़ी है सर मैंनो confusion है कि किसे ने beard which SST English लई बट किसे ने elective नहीं पढ़ी जाँ SST दा subject नहीं पढ़िया ओ पेपर लई eligible नहीं हो सकता जाँ किसे elective English नहीं पढ़ी ता ओ फिर SST ली selection test नहीं समझ लगी यार मैंनो मैंनो confusion है कि मैं किसे ने beard which SST English लई बट किसे ने elective नहीं पढ़ी हाँ ता SST दा एक subject नहीं पढ़िया हाँ समझा गई ओ किसे पेपर लई eligible नहीं हो सकता हाँ नहीं eligible ये कह रहे ने मानलो SST है एक ही social science पढ़ी है history पढ़ी है Punjabi University पत्याला ने उसनों SST दे देता कियो जॉबली eligible है हाना नहीं क्योंकि उसने दूसरी political science जहां geography economics हाना जैडिया साथ social science है sociology philosophy public art नहीं दो पढ़ियां होंगे फिर जॉबली eligible होएगा selection test नहीं नहीं जा सकते हैं दूसरी इनने history ते जनरल पंजाबी पढ़ी है जनरल पंजाबी तो जनरल पंजाबी भी नहीं पढ़ी थे एवी एड़ कर सकते हैं बीएड होगी यह नहीं लेकिन जॉब लए इननों इलेक्टेव पंजाबी दा अडिशनल पेपर देके फिर टीजी टीली इलिजीबली बनेगी फिर सेलेक्शन टेस्टे जा सकते हैं सो अंसर इस नहीं फिर ओल इजीबल नहीं हैं जे मिनों गलत समझ लग गिया था फिर गलत हो गया मैं बहुत ज्यादा बार मैसेज किते प्लीज बीएच सब्जेक्ट हिस्ट्री एकनोमिक्स पब्ली के अड़िए दिस हां मैं आपका तोड पिछले वीडियो चे जवाब देदता है जे फिर भी जवाब नहीं मिलिया हना इता दस तरदेटेज दस्या है फिर 9872978981 ते मैसेज कर सकते हैं जा फोन कर सकते हैं मैं फिर खालसा कॉलेज ले जाना है की कहरे ने है एनी आइडिया बाउट कंडिशन और फोस्टल इन खालसा कॉलेज अच्छा कॉलेज है तो वह इतना पुराना फिल में बनती है महां सब कुछ होगा होगा क्यों नहीं होगा फिर भी चेक कर लेना नो ब्रो है नहीं कहते सॉरी या ओके कितनी इच्छी आपस में बात करत है बहुत अच्छा लगता है ओके थैंक यू